बेखौफ है, आज सोना लूटा है, कल गन लेके आप मार सकते हैं।
हाँ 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 वो तो है ही तो कर ही रहा है।
लेके चलता है ना। इससे पहले दस दिन पहले सिसौनी मोड़ में वो जी जो है उमेश सिंह का जो है साढ़े छः सौ साढ़े छः लाख रुपया तीन चार बजे दिन में।
अपराध को रोक नहीं पा रही है, क्या बोलना है आपका इस विषय में?
प्रशासन के देखिए, प्रशासन सिर्फ आप दारू के पीछे पागल है और पर ये जो है क्रिमिनल के पीछे पागल।
हम दुकान बढ़ा के जा रहे थे, जैसे ही आगे निकले यहाँ से सौ मीटर के डिस्टेंस पे दो बाइक वाले आए, पीछे से मारा, दो थप्पड़ मारा और जो है झोरा मेरा छीन लिया।
नमस्कार, आप देख रहे हो मीट 27। अभी हम उपस्थित हैं शिवनगर में। शिवनगर में आए दिन चोरी हो जाता है। विजय ज्वेलर्स के साथ कल शाम की वह घटना है जो उनके साथ आ, घटना हो जाती है। दो बाइक सवार आ, अपराधी आते हैं और उनसे सोना और चांदी का पूरा बैग लेकर चले जाते हैं। आइए हम जानते हैं, विजय जी हमारे सामने में हैं। देखिए आ, पूरा व्यवसायी संघ आ, इनके साथ में है और थाना अध्यक्ष को आ, अल्टीमेट दे रहे हैं कि 24 घंटे के अंदर अगर अपराधी नहीं पकड़ाया जाता है तो हम लोग मुख्य सड़क जो है Shivnagar ghat का, यहाँ पे हम लोग धरना प्रदर्शन करेंगे। और आपको ये भी बता दें कि यहाँ पे बिरौल प्रशासन ने ऑलरेडी पहले से ही यहाँ पे चौकी बना रखा है, लेकिन वहाँ पे एक भी पुलिस नहीं उपस्थित रहते हैं। आए दिन आप लोग का चोरी होता है। आ, एक महीने में नौ बहत्तर चार पाँच घटना हो गई आपके यहाँ पे। क्यों आ, प्रशासन नहीं रोक पा रही है? क्या क्या हुआ था कल शाम में घटना?
कल शाम में सर छः बजे हम दुकान बढ़ा के जा रहे थे, जैसे ही आगे निकले यहाँ से सौ मीटर के डिस्टेंस पे दो बाइक वाले आए, पीछे से मारा, दो थप्पड़ मारा और जो है झोरा मेरा छीन लिया, सोना वाला।
झोड़े में क्या था?
सोने और चांदी भरा हुआ था।
ओके, कितना का था?
लगभग बारह बारह लाख साढ़े बारह लाख का था सोना।
साढ़े बारह लाख रुपए का था। आइए जो संघ के अध्यक्ष हैं विजय वर्मा जी, जिन्होंने ये एप्लीकेशन दिया है, और कुछ भी और भी आदमी उनसे हम बात करेंगे। आ, हमारे बीच में श्याम बाबू उपस्थित हैं, इनसे बात करेंगे, व्यवसायी संघ के अध्यक्ष आप। ठीक है, बार बार आपके Shivnagar ghat में चोरी हो जाता है, प्रशासन बात को या फिर अपराध को रोक नहीं पा रही है, क्या बोलना है आपका इस विषय में?
मेला अध्यक्ष हैं। प्रशासन के देखिए, प्रशासन सिर्फ आप दारू के पीछे पागल है और पर ये जो है क्रिमिनल के पीछे पागल नहीं है। जो मोटी भेटी देख रहे हैं, 112 वाला का बात किया जाए, कल शिमला घाट से जब घटना हुआ से दस दस मिनट पहले यहाँ पे गाड़ी लगा के बैठा था, लेकिन उसको लापरवाही है, सिर्फ दारू को पकड़ना आप देख रहा है वो, लेकिन प्रशासन को किस माइंड का है, चार चार को एक मोटरसाइकिल पे घूम रहा है, उसको इस दिमाग में नहीं चल रहा है। तो सामने से जो क्रिमिनल है वो आपको गाड़ी लगा हुआ सामने से गुजर रहा है, सामने से लूट के जा रहा है, आप उस पर आप दिमाग लगा रहे हैं, सिर्फ दारू के पीछे आप पागल होते जा रहे हैं। इससे काम नहीं चलेगा भैया। हम लोग व्यवसायी हैं, एक एक रुपया कमाते हैं, भर दिन आते हैं दस बजे से लेकर आठ बजे रात तक अगर बैठते हैं तो दस रुपया कमाने का उम्मीद रखते हैं, लेकिन रात में जब उस झोला में लेके घर जाने लगते हैं तो रास्ते में आप छीन लीजिए, कोई सुरक्षा नहीं मिले, ये तो बहुत अन्याय का बात है ना इस युग में।
इस बात पे
डीएसपी साहब ने रात में कहा कि नाकाबंदी कर लिया गया है और काफ़ी एक्टिव हैं, बहुत सारे केस में एक्टिव रहे हैं, लेकिन शिवनगर घाट के मामले में बार बार ऐसा मामला आता है, यहाँ कोई अपराधी पकड़ाया नहीं जा रहा है, तो इस पे प्रशासन से कितनी उम्मीद है आपको?
प्रशासन से तो डीएसपी साहब से पूरा उम्मीद है, बहुत अच्छे लोग हैं, इसमें कहने की बात नहीं है, लेकिन वो बोल के गए हैं कि हम 24 घंटे के अंदर में हम जहाँ पे होगा हम उसको पकड़ लेंगे। सर की उम्मीद पे हम लोग हैं। अभी हम लोग बैठक किए हैं, जितने Shivnagar ghat व्यवसायिक संघ थे, 24 घंटा हम लोग इंतजार करेंगे, सर का आदेश देख लेंगे। सर अगर एक्शन में आते हैं, कुछ करते हैं, हम लोग को दिखाते हैं, तो हम लोग बैठ धरना नहीं करेंगे। अगर एक्शन कुछ नहीं देखेंगे तो आप तो बोल दिए हैं, अगर एक्शन नहीं लेंगे तो हम लोग एक्शन लेंगे।
मेन बात है मेन बात है कि आज तक कोई एक्शन हम लोग लिए नहीं। ऐसे ही घटना हुआ, जिसके साथ घटना हुआ वो गया थाना में आवेदन दिया, पुलिस आए, देख सुन लिए, चले गए। इस बार आर पार करेंगे, इस बार कोई समझौता करने वाले नहीं है। इस बार जितना दिन में हमको न्याय मिलेगा हम लोग यहाँ पर रुकेंगे और डट करके मुकाबला करेंगे। अब देख लीजिए इनके दुकान में, विजय ज्वेलर्स के दुकान में एक साल या छः महीना पहले चोरी हुआ तो बेचारा दुकान में सामान रखना बंद कर दिया, सामान लेकर के चले जाते हैं, घरे पर रखेंगे। अब रास्ते में ही छीन लेता है, वो भी छः बजे साढ़े छः बजे शाम में। कहिए कितना अपराधी बेखौफ हो गया है, यानी उसको पुलिस का भय नहीं है, पुलिस का डर नहीं है, इसलिए ना बेखौफ होकर के किसी को जाओ सटाओ ले लो, दिन दहाड़े ले लो।
इतना अपराधी बेखौफ है, आज सोना लूटा है, कल गन लेके मार सकता है।
हाँ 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 वो तो है ही, तो करिए रहा है।
लेके चलता है ना। इससे पहले 10 दिन पहले सिसौनी मोड़ में वो जो है उमेश सिंह का जो है साढ़े छः सौ साढ़े छः लाख रुपया तीन चार बजे दिन में छीना गया है। पंजाब नेशनल बैंक का कार्ड देखे वो उद्भेद हुआ। लेकिन समस्या इस बात का है कि जो पर, पर प्रशासन है, जो फील्ड में जिसको सर भेजते हैं रक्षा के लिए, वो हाँ पेट्रोलिंग कर ले, वो लोग भी अपना गाड़ी पर सोए रहता है, अपना टाइम देखते रहता है, आठ बजे तक ड्यूटी है करके अपना बात खत्म है।
आपको बता दें कि यहाँ से 50 मीटर पर मुख्य सड़क है, यही सड़क से अपराधी अपना पल्सर बाइक लेकर आते हैं और यहाँ से 500 मीटर अंदर जाते हैं और उसके बाद अपराधी विजय जी का पूरा सामान छीन लेते हैं। और यहाँ पे सीसीटीवी कैमरा भी है। मुख्य बात यह है कि सीसीटीवी कैमरे में पूरा फुटेज आया और फिर भी अपराधी अभी तक पकड़ाया नहीं। विजय जी इस पे हम बोलिए,
एक सौ बारह नंबर का गाड़ी भी लगा हुआ था ना उसी समय में और कहा गया एक सौ बारह नंबर को लेकिन वो कोनो एक्शन में नहीं आए। हम लोग भी अपना
जब बिरौल थाना को आप लोग इन्फॉर्म किए तब जाके कुछ हुआ।
अब बिरौल थाना था या घनश्यामपुर था दोनों थाना लगा हुआ था।
ये बात भी है भाई साहब, बात भी है एक सौ बारह नंबर से।
तो जा करके बोले हैं जो सर तुरंत में झोला छीन लिया, तो कहा छीन लिया तो हम क्या करेंगे? तो हम कहें सर अभी बोलेंगे तो दारू वहाँ पर है तो दौड़ ले जाइएगा। कहते हैं कि झोला छीन लिया तो हम क्या करेंगे, कह कर गाड़ी स्टार्ट करके चल दिया।
आपको बता दें कि प्रशासन अगर चाहे तो एक बाल बाका नहीं हो सकता किसी का, और आज जो ये स्थिति में है व्यापारी संघ, ऐसी डर नहीं रहेगी।
प्रशासन अपना बखूबी काम कर रही है और काम करे ताकि इन लोगों का डर और भय खत्म हो सके, व्यापार सुचारू रूप से चले लगे। पूरा व्यापार ठप हो गया है, पूरा शिवनगर के व्यापारी जो है डर के माहौल में बहुत सहमे हुए हैं। आगे अगर 24 घंटे के अंदर अगर नहीं होता है, हाँ,
अगर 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 रात में थाना चाहती तो चारों तरफ से नाकाबंदी कर सकता था, लेकिन किया नहीं और झूठे के पेपर में डाल दिया है कि हम लोग नाकाबंदी किए। और 10 किलोमीटर के मतलब इर्द गिर्द में थाना है, बगल में घनश्यामपुर थाना है, अलीनगर थाना है, बहेरा थाना है और बिरौल थाना है। अगर चाहता तो चारों तरफ से नाकाबंदी करके क्रिमिनल को घेर लेता। अब दिन दखाड़ डकैती कर दिया।
कुछ दिन पहले भी आपकी दुकान में चोरी हुई, बा दूसरी तीसरी बार आपकी दुकान में चोरी है या आपके साथ चो, चार बार चोरी है, तो इससे पहले जो आप एफआईआर या फिर नोटिस देते थे थाना को तो उस पर कुछ खबर नहीं लेते थे?
कुछ खबर नहीं आते थे सर, अपना देख लिया। देखने के बाद जो है
अच्छा, कहीं आप लोग का भी थोड़ा कमी नहीं है कि आप लोग इस बात पे एक्टिव नहीं थे, जिसके कारण आए दिन अपराधी को मनोबल बढ़ता जा रहा था, अपराध करता था फिर भी आप लोग नोटिस देते थे थाना में, थाना सुनता नहीं है और जिसके कारण अपराधी का मनोबल बढ़ता जा रहा था।
यही ना हुआ। मान के चलिए इतना दिन हम लोग चाहते थे कि गांधीगिरी से काम हो जाए, मान के चलिए शांति ढंग से हम लोग कर, करने का प्रयास करते थे, तो पुलिस प्रशासन भी सोचा कि ये लोग मरा हुआ आदमी है, ये लोग क्या करेगा, ये लोगों से कुछ होने वाला नहीं है। इसीलिए ना हम लोग जगे हैं कि नहीं इस बार फरिया लो।
डेढ़ सौ से अधिक व्यापारी,
डेढ़ सौ से पौने दो सौ है, एक सौ पचहत्तर है, एक सौ पचहत्तर है। और देख रहे हैं आप, एक बार कैमरा घुमा लीजिए, प्रत्येक व्यवसायिक हम लोग बजरंगबली स्थान में जा करके संकल्प किए हैं, संकल्प लिए हैं कि इस बार हमको आर पार करना है, अपराधी कौन है उसको नंगा करवाना है और पुलिस प्रशासन से हम गुराह करेंगे, आप निवेदन करेंगे, आग्रह करेंगे कि आप इस पर जल्द से जल्द कार्रवाई कीजिए।
अच्छा, ये जो आ, आ, नोटिस या एप्लीकेशन जो दिया है इसमें थाना को देंगे और कहाँ कहाँ देंगे आप?
थाना को देंगे, एसडीओ साहब को देंगे, डीएसपी साहब को देंगे, एसपी साहब को देंगे।
मुख्य मांगे क्या है इसमें?
मुख्य मांग यही है कि अपराधी को पकड़िए और यहाँ पर सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम कीजिए और हम लोगों से जो सहयोग बन पाता है, हम व्यवसायिक से हम लोग सहयोग देने के लिए तैयार हैं।
ठीक है, आपको बता दें कि आए दिन बिरौल में अपराध बढ़ता जा रहा है। अगर ये वीडियो से आपको अगर सहमत है तो आप वीडियो में कमेंट करें। जुड़े रहो उम्मीद 27 के साथ। धन्यवाद।